Hello guys, welcome back to my youtube channel English Honours Notes. आज हम semester 2 का जो core 4 है यूनिट 1 के बारे में डिस्कस करेंगे, जो है social, political, religious and economic condition of the respective age in England. जो 14 टू 17 सेंचुरी के बारे में पढ़ना है, जो यहाँ से यहाँ तक है, ये सिर्फ समझाने के लिए, बाकी यहाँ तक द एज ऑफ चौसर के बाद से यहाँ से लिखना है। यह है ओल्ड इंग्लिश एंग्लो सैक्सन जो 450 से टेन, 1066 तक है, जो 450 से 466 तक था वो ओल्ड इंग्लिश था। और जो मिडिल एज है, मिडिल एज है वो दस सौ छियासठ से 1500, जिसमें मेन है वो चौसर एज है। अब जो मिडिल एज है, मिडिल एज को तीन भागों में देखिए डिवाइड किया गया है, दस सौ छियासठ से तेरह सौ चालीस in between language. In between language जो है ये फ्रेंच लैंग्वेज और Indian English, sorry old English जो है, इसके बीच का जो लैंग्वेज है उसको इन बिटवीन लैंग्वेज कहते हैं। ठीक है, उसके बाद है 1340 से 1400, ये है मेन है, इसमें स्टार लगा हुआ है जिसको चौसर एज बोला जाता है। 1400 से 1485 बैरन पीरियड इसको बोला जाता है। उसके बाद है रेनिसेंस एज जो 1500 से 1660 तक है। इसमें से भी है एलिजाबेथन एज है, जैकोबियन, जैकोबियन एज है, कैरोलिन एज है और कॉमनवेल्थ एज है। इसमें इम्पोर्टेंट है एलिजाबेथन एज जो 1500 से पंद्रह सौ अंठावन से सोलह सौ तीन ईस्वी तक चला था। इसको शेक्सपियरियन एज भी बोला जाता है और शेक्सपियरियन एज को golden age of English literature भी बोला जाता है। उसके बाद है जैकोबियन एज है, कैरोलिन एज है और कॉमनवेल्थ एज है। हम लोग को ये जो नोट्स लिखना है, एग्जाम जो पूछा जाएगा, ये, ये मेन है, ये the age of Chaucer. The age of Chaucer is the first significant in literary period. Literary period में यहाँ जो है लिटरेरी पीरियड में चौसर एज को बहुत ही महत्वपूर्ण पीरियड माना जाता है। Because, because in this period the sign of change in every step in England, क्योंकि इस पीरियड में हर एक स्टेप में चेंज देखने को मिलता है। In the age of Chaucer changing of social, political, religious, religious and economic condition of in England. In the age of Chaucer, Chaucer के एज में सोशल, पॉलिटिकल और रिलीजियस एंड economic condition, इस एज में social, political, religious, economic condition England में हुआ था वो है। उसके बाद है It is sorry कहाँ था, so we can say that it is the age of transition. इसलिए हम लोग कह सकते हैं कि ये जो एज है वो परिवर्तन का एज है। In this age In this age the medievalism was departing and modernism was developing developing. इस एज में मॉडर्न युग का आगमन हो रहा था और आधुनिक युग, सॉरी, मॉडर्न युग का आगमन हो रहा था और मध्य युग का अंत हो रहा था। In this age John Wycliffe sows the seeds of reformation. इसी एज में जॉन विक्लिफ अपना धर्म सुधारवाद का बीज बोना शुरू कर दिया था। Because they began attacking upon the church, because वहाँ के जो लोग थे वो चर्च पर लिख कर चर्च पर अटैक कर रहे थे और चर्च का विरोध कर रहे थे। In the in this age individualism is rises in England. इस एज में व्यक्ति व्यक्तिवाद का उदय हो रहा था। Nationalism, patro patriotism rises in the people of England. देशभक्ति और राष्ट्र राष्ट्रवाद का उदय हो रहा था। The people of England thought that the development of our country are needed. जो पीपल थे इंग्लैंड के वो सोच रहे थे कि हमारे कंट्री का डेवलपमेंट मतलब विकास होना ज़रूरी है। The industrial development rises in the middle class and the working class. जो औद्योगिक विकास हो रहा था, औद्योगिक विकास मिडिल क्लास और वर्किंग क्लास के लोगों में उदय हो रहा था। In Geoffrey Chaucer is also known as the father of English literature. Geoffrey Chaucer है जो इंग्लिश लिटरेचर के फादर के नाम से भी जाने जाते हैं। उसके बाद है in this age the end of feudal system. इस इस एज में जो सामंतवाद का अंत हो गया था। In this age the end of feudal system, sorry, that is why we can say that the age of Geoffrey Chaucer was an era of transition. So that is why we can say that कि हम लोग कह सकते हैं कि जॉफ्री चौसर का जो एज था वो ट्रांजिशन का दौर था, जो परिवर्तन का दौर था। In the age of Geoffrey Chaucer there was growth of national sentiment. Geoffrey Chaucer के एज में राष्ट्रीय भावना का राष्ट्रीय भावना वृद्धि हुआ, मतलब बढ़ा।
There was the beginning of the Hundred Years War. वहाँ हंड्रेड ईयर्स वार स्टार्ट हो गया। England was at war with Scotland and France. England, Scotland और फ्रांस ये तीनों आपस में लड़ रहे थे। And England was a battle of Crécy and Poitiers. और जहाँ इंग्लैंड अपना विजय प्राप्त किया था ग्रेसी और पोइटर्स में। In the people of England in the people of England nation unity was seen. People of England जो वहाँ के इंग्लैंड के लोग थे उसमें राष्ट्रीय संघ देखने को मिला आफ्टर ये हंड्रेड वार, हंड्रेड वार के बाद। They were attracted towards their nation. वो लोग अपने नेशन, अपने देश के प्रति अट्रैक्ट हो रहे थे। The war gave a feeling and message national pride and self respect. जो युद्ध हुआ उसके बाद लोगों के बीच एक फीलिंग और एक मैसेज मिला कि देश के प्रति गर्व महसूस करना और सेल्फ रिस्पेक्ट मतलब आत्मसम्मान, खुद के अंदर आत्मसम्मान। Now England is very powerful in national sentiment. अब इंग्लैंड है वो राष्ट्रीय भावना में बहुत पावरफुल हो गया था। ये thought rises in the people of England that they do not fight with each other. England के लोगों में एक सोच उत्पन्न हुआ कि हम लोग को एक दूसरे से लड़ाई नहीं करना है। But the same time Black Death, famine and social unrest come in England, come in England. Sorry, यहाँ इंग्लिश हो गया, यहाँ इंग्लैंड करना है, यहाँ इंग्लैंड करना था। But the same time the Black Death, famine and social unrest come in England. But उसी समय प्लेग और अकाल और सोशल अनरेस्ट जो सामाजिक उथल पुथल इंग्लैंड में हो गया। And the people of England were worried about this accident. और जो लोग थे इंग्लैंड के वो इन कारणों से बहुत परेशान रहने लगे। In thirteen forty eight to thirteen forty nine the terrible Black Death was come. तेरह सौ अड़तालीस से तेरह सौ उनचास के बीच प्लेग आया एंड ये large number of people were death और बहुत सारी संख्या में लोगों मारे गए। Not only this the Black Death are come in three times. इतना ही नहीं, ब्लैक डेथ जो था वो तीन टाइम्स आया। एट फर्स्ट पहली बार तेरह सौ बासठ ईस्वी, सेकेंड बार तेरह सौ सड़सठ ईस्वी और थर्ड बार तेरह सौ सत्तर ईस्वी में आया था। Due to Black Death the population of England become half. Black Death के कारण जो इंग्लैंड का पॉपुलेशन था वो आधा हो गया था। After the Black Death the famine was come in England. Black Death जैसे ही ख़त्म हुआ उसके बाद अकाल आ गया। Due to famine the people of England become robber and thieves.
अकाल होने के कारण जो वहाँ के लोग थे वो चोर बन गए और मतलब लुटेरे बन गए। Not only this the heavy taxes was imposed in the people of England. इतना ही नहीं, बहुत भारी कर उन लोगों के भी ऊपर लगा दिया गया इंग्लैंड के लोगों के ऊपर। So we can say that it is the sign of social tension and unrest. So हम लोग कह सकते हैं कि ये एक चिन्ह है, साइन है सोशल टेंशन, सामाजिक तनाव और सामाजिक उथल पुथल का। The religious condition of England, the religious condition of England was the corruption of the of the church and the sorry the religious condition, जो रिलीजियस कंडीशन था इंग्लैंड का वो ये था कि चर्च में भ्रष्टाचार होना शुरू हो गया था। The church men were indulged in wine and women, जो वहाँ चर्च के जो लोग थे वो शराब और शबाब मतलब हवस में खो चुके थे। In the age of Chaucer, Chaucer के एज में। Thank you.